Welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप instagram यूज करते हो, आपके instagram पर एक ऑप्शन होता है सेव्ड लॉगिन का, इसका क्या यूज है, इसके यूज करने के क्या क्या बेनिफिट है और सेव लॉगिन क्या होता है, आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। बस आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें, तभी आप सही तरीके से instagram अकाउंट पर सेव लॉगिन की यूज कर पाएंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल पर instagram ऐप ओपन करेंगे, प्रोफाइल में क्लिक करेंगे, राइट साइड के कॉर्नर पर 3 लाइन में क्लिक करेंगे, सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में क्लिक करेंगे, ऊपर आपको अकाउंट सेंटर में क्लिक करेंगे, थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, यहाँ क्लिक करेंगे। ऊपर लिखा है change password, 2 factor authorization and saved login, यहाँ क्लिक करेंगे, अपने यूजर नेम में क्लिक करेंगे। अगर यहाँ से आपने इसको टर्न ऑन किया है तो इससे क्या होगा कि आप अपने डिवाइस से जैसे ही अपने अकाउंट को लॉग आउट करेंगे, दोबारा लॉगिन करेंगे तो आपका अकाउंट ऑटोमेटिक लॉगिन हो जाएगा। उसमें आपको कोई भी अपना यूजर नेम या पासवर्ड नहीं डालना होता है। अगर आप सेव मोबाइल नंबर में क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका मोबाइल नंबर भी आपका ऐड हो जाएगा और वो भी सक्सेसफुली वेरीफाइड हो जाएगा। तो यही कुछ यूज है आपके सेव्ड लॉगिन इन्फॉर्मेशन के आपके instagram अकाउंट पर। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।